Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे Reasoning के इंपॉर्टेंट प्रश्नों की जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। दोस्तों आज की वीडियो में जितने भी क्वेश्चन कराऊंगा सभी क्वेश्चन 2018 में पूछे गए हैं। ठीक है दोस्तों, ये सभी क्वेश्चन 2018 के पूछे हुए क्वेश्चन हैं जिनकी बात करेंगे आज की वीडियो में, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखते रहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका, निम्न विकल्पों में से विषम को चुनिए। इन चारों में से हमको विषम चुनना है। ठीक है, तो विषम क्या होगा? बहुत सिंपल है, स्पेलिंग से पता लगा लेंगे। देखिए कैसे, इसमें आप देखेंगे एल ई ए एन, यहाँ देखेंगे एल आई ई एन है। ठीक है, कोई बात नहीं, ये चार शब्द हैं आपके पास, एल आई ई एन। ठीक है, इसमें चेक करेंगे एल आई ई एन, ये जो चार इसमें है वही चार शब्द इसमें है। इसमें चेक करेंगे एल आई ई एन, मतलब जो चार शब्द इसमें थे वही चार इसमें है, वही चार इसमें है, लेकिन इसमें चारों शब्द नहीं है, एल आई नहीं है इसमें, एल ई एन है। आई की जगह क्या दे दिया गया यहाँ पर, ए दे दिया गया है। क्लियर दोस्तों, समझ में आ रही है बात? देखिए एल आई ई एन, ये चार शब्द हैं यहाँ पर दोस्तों, मैं यहाँ पर चाहूँ तो लिख लेता हूँ एल आई ई एन, ये चार शब्द इसमें दिए गए हैं। अब ये चार इसमें कौन कौन से दिए गए हैं? एल दिया गया तो एल के नीचे एल लिख लो, आई दिया गया आई के नीचे आई, एन दिया गया है एन के नीचे एन लिखो, ई दिया गया है ई के नीचे ई, मतलब यही चार शब्द इसमें है वही चार इसमें है। इसको भी चेक कर लो, एन के नीचे एन लिख लो, एन कहाँ पर है आपका, लास्ट में है, आई है आई के नीचे आई, ई है ई के नीचे आप ई लिख लो, एल दिया गया है एल के नीचे एल। तो इसमें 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 तीनों में क्या है दोस्तों, सेम अल्फ़ाबेट नंबर दिए गए हैं, सेम टू सेम, लेकिन पहले में डिफरेंट दिया गया है, तो यही क्या हो जाएगा हमारा विषम हो जाएगा। क्लियर दोस्तों, समझ में आ गई बात? उम्मीद करता हूं क्वेश्चन में कोई डाउट नहीं होगा। तो पहला ऑप्शन आपका यहां पर सही हो जाएगा। तो विषम शब्द को कैसे पहचानेंगे, समझ में आ गया दोस्तों? ठीक है, सभी क्वेश्चन अलग अलग टाइप के पूछे जाते हैं, जरूरी नहीं है हर क्वेश्चन में यही लॉजिक लगेगा आपका। किसी किसी में तो वोवेल से पूछा जाता है, किसी किसी में अपोजिट से पूछा जाता है, तो आपको देख करके पहचानना है। इसमें तो सिंपल था, चार शब्द थे, सिंपल था, आसानी से पहचान लिया। क्लियर दोस्तों, यदि आगे क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो मैं उम्मीद करता हूं आप उनको अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। अभी देखिए आपको करना क्या है, अपनी Reasoning की बुक रखिए अपने पास में और फिर उसमें से करना चालू कीजिए, तब आपको और अच्छे से समझ में आएगा। जब आप खुद से करेंगे तब आपको और अच्छे से समझ में आएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एम माइनस एन में से एम प्लस एन घटाने पर कितना होगा। मतलब इसमें से हमको इसको घटा देना है और कितना मिलेगा ये पूछा गया। ठीक है, मतलब m minus N में से हमें क्या कर देना है, घटा देना है इसको, किसको, m plus N को हमको घटा देना है। तो घटाने के लिए क्या है, माइनस साइन लगेगा। क्लियर है। अब देखिए ये क्या हो जाएगा, m minus N, ठीक है, ये माइनस है यहाँ पर माइनस, तो ये m आपका माइनस का हो जाएगा। अब ये माइनस का गुणा इसमें होगा तो ये प्लस माइनस क्या हो जाएगा, ये भी माइनस का n हो जाएगा। क्लियर है। अब देखिए ये प्लस का m minus का m cut गया, बचेगा क्या आपके पास, माइनस का n और माइनस का n। ठीक है, माइनस का n minus का n बचेगा तो क्या हो जाएगा आपके पास, माइनस का टू एन।
एक एन ये रहा माइनस का, एक एन ये रहा माइनस का, तो माइनस के दो एन हो गए आपके पास। यही हो जाएगा दोस्तों आपका सही आंसर। कौन सा ऑप्शन? पहला ऑप्शन आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। क्लियर दोस्तों, समझ में आ गई बात कैसे सॉल्व करना है। यदि क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, लुप्त संख्या ज्ञात करो, मतलब मिसिंग नंबर आपको फाइंड करना है, यहाँ पर क्या आएगा। ठीक है दोस्तों, मैं एक बार आपको फिर बता देता हूँ, जितने भी क्वेश्चन करा रहा हूँ दोस्तों सभी क्वेश्चन 2018 में पूछे गए हैं ये, इसीलिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सभी के सभी। ठीक है, अब देखिए आपसे क्या है, यहाँ पर दिया गया है पाँच सौ चौरानवे, एक सौ अठानवे, सिक्सटी सिक्स क्वेश्चन मार्क यहाँ पर क्या आएगा। क्लियर दोस्तों, आप खुद से करना चाहते हैं तो वीडियो को यहीं पर पॉज कर दीजिए, खुद से सॉल्व कीजिए। आपका जो भी आंसर आया है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए क्या आंसर है, बाद में अपना आंसर और मेरा आंसर मैच करना। ठीक है दोस्तों, खुद से करके देखिए। अब देखिए मेरा आंसर क्या है, आपको यहाँ पर क्या दिया गया है, पाँच सौ चौरानवे, पाँच सौ चौरानवे दिया गया है। ठीक है, पाँच सौ चौरानवे को क्या करेंगे हम, तीन से भाग करेंगे। कितनी बारी जाएगा, तीन से भाग करेंगे इसको तो तीन एकम तीन चला जाएगा, दो बचेगा, कितना हो जाएगा उनतीस। ठीक है, अब ये तीन से काटेंगे उनतीस को तो कितनी बारी चला जाएगा, तीन निम सत्ताईस होता है, तीन निम का सत्ताईस होता है, दो बचेगा चौबीस। ठीक है, चौबीस को तीन से काटेंगे तो कितनी बार चला, तीन अट्ठे चौबीस। अब तीन से पाँच सौ चौरानवे एक सौ अट्ठानवे बार कट गया, तो आपको यहाँ पर क्या दे रखा है, एक सौ अट्ठानवे तो दे रखा है। जब हमने इसको तीन से डिवाइड किया तो आपको ये वाली संख्या मिल गई। अब इस वाली संख्या को तीन से डिवाइड करेंगे, मतलब 198 को तीन से डिवाइड करेंगे अब, ठीक है, कितनी बार जाएगा, ये चला जाएगा तीन छिक्के अठारह, एक बचेगा फिर से अठारह हो जाएगा तो तीन छिक्के अठारह। ठीक है, इसको हमने तीन से डिवाइड किया, ये वाली संख्या मिल गई, इसको तीन से डिवाइड किया, ये वाली संख्या मिल गई। अब क्या करेंगे, इसको हम तीन से डिवाइड कर देंगे, छियासठ को तीन से डिवाइड करेंगे कितनी बार जाएगा, तीन दूने का छः, फिर से तीन दूने का छः, बाईस बार चला गया तो बाईस हो जाएगा आपका सही आंसर, डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। यहाँ पर क्या आएगा दोस्तों, बाईस आएगा। क्लियर है, उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आप सभी को अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। जितने भी स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने खुद से करके सॉल्व किया है वो मुझे कमेंट में बताइए कि आपका आंसर सही आया था या कुछ और आया था। क्लियर दोस्तों, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, अखबार, प्रेस, कपड़ा, यहाँ पर क्या आएगा। अखबार का रिलेशन दोस्तों प्रेस से है, तो कपड़े का रिलेशन यहाँ पर किससे बनेगा। ठीक है, देखिए जिस तरह से अखबार प्रेस से प्राप्त होता है, अखबार कहाँ से प्राप्त होता है दोस्तों, प्रेस से प्राप्त होता है। उसी प्रकार कपड़ा आपको कहाँ से प्राप्त होता है, कपड़ा आपको मिल से प्राप्त होता है। ठीक है, कपड़ा दर्जी से प्राप्त नहीं होता, दर्जी पे तो सिलवाया जाता है। कपड़े को तो वस्त्र बोलते हैं, सिले सिलाए को वस्त्र बोलते हैं। ठीक है, कहाँ से प्राप्त होता है कपड़ा, हमको मिल से प्राप्त होता है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, मिल हो जाएगा। क्लियर दोस्तों, समझ में आ गया। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है, विषम शब्द का चयन करें। ठीक है, यहाँ पर देखिए हमको शब्द दिए गए हैं, इनमें से क्या करना है, विषम शब्द हमको चुनना है। ठीक है, दही है, मक्खन, तेल, पनीर, क्रीम, इन पांचों में से विषम क्या होगा। देखिए मैं दही की बात करूं, दूध से बनता है, मक्खन भी दूध से बनता है, पनीर भी दूध से बनता है और क्रीम भी दूध से। ठीक है जी, तो ये चार आपके दूध से बनते हैं, लेकिन तेल आपका इसमें भिन्न दिया गया है, मतलब सबसे अलग दिया गया है। तो यही क्या हो जाएगा आपका विषम। तो तेल किस ऑप्शन में दिया गया है, सी ऑप्शन में दिया गया है, तो सी क्या हो जाएगा आपका सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है, बहुत आसान था, इसको समझने में बिल्कुल भी परेशानी नहीं होनी चाहिए। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, तीन हज़ार रुपये का दस परसेंट की वार्षिक दर से दो वर्ष का कुल चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा। ठीक है, देखिए दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज पूछा गया है, तो मैंने आपको बताया है रेशियो ट्रिक, दो रेशियो एक। जब आप दो वर्ष का निकालेंगे तो क्या ट्रिक रहती है, दो रेशियो एक। क्लियर है, तीन वर्ष का निकालिए, चाहे चार वर्ष का, चाहे पाँच वर्ष का, चाहे छः वर्ष का। मैंने इसके ऊपर अलग से वीडियो बनाया हुआ है, यदि आपने नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से देख लेना। कितने भी वर्ष का पूछा जाए चक्रवृद्धि ब्याज, इस रेशियो ट्रिक से आप कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, दो रेशियो एक होता है दो वर्ष निकालने के लिए। ठीक है, अब देखिए दस परसेंट का रेट है तो तीन हज़ार का दस परसेंट निकाल लीजिए, यहाँ पर निकाल लेते हैं। तीन हज़ार का हम क्या निकालेंगे, दस परसेंट बटे में कितना आ जाएगा, सौ। जीरो से जीरो कट गया, जीरो से जीरो कट गया, कितना आया, तीन सौ आया। तो तीन हज़ार का दस परसेंट कितना हो जाएगा, तीन सौ। तो इस तीन सौ को इसके ऊपर लिखेंगे, पहले वाले के ऊपर। ठीक है, अब तीन सौ का फिर से निकालेंगे दस परसेंट, तीन सौ का दस परसेंट फिर से निकालो। ठीक है, कितना हो जाएगा, जीरो से जीरो कटा, जीरो से जीरो, तीस आ गया। इस तीस को यहाँ तक लिखेंगे। क्लियर है, अब क्या करना है, इसका मल्टीप्लाई इससे कर दो, इसका मल्टीप्लाई तीन दूनी कितना हो जाएगा, छः, मतलब छः सौ हो जाएगा। तीस एकम कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा। दोनों को कर दीजिए प्लस, छः सौ प्लस तीस कितना हो जाएगा, छः सौ तीस हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों, तो दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज कितना हो जाएगा, छः सौ तीस हो जाएगा। बस आगे आपका आंसर बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। क्लियर दोस्तों, समझ में आ गई बात। इसके लिए अलग से वीडियो बनाया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से देख लीजिएगा। क्लियर दोस्तों, उम्मीद करता हूं क्वेश्चन आप सभी को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, वैभव दो दिन में दस पूरी तथा सौरभ एक दिन में बीस पूरी खाता है। वैभव और सौरभ मिलकर दो सौ पचास पूरियां कितने दिनों में खाएंगे। ठीक है दोस्तों, देखिए एक आपके पास वैभव है, वैभव कितनी पूरी खाता है, दस पूरी खाता है। कितने दिन में, दो दिन में। ठीक है, इस बात को याद रखना, वैभव दो दिन में दस पूरी खाता है। एक आपका सौरभ है, सौरभ क्या करता है, एक दिन में बीस खाता है। सौरभ कितना समय लेता है, एक दिन का समय लेता है। पूरी कितनी खाता है, बीस पूरी खाता है।
वैभव दो दिन में दस खाता है, सौरभ एक दिन में बीस खाता है। जब वैभव दो दिन में दस खाता है तो एक दिन में कितनी खाएगा? पाँच खाएगा। तो वैभव आपका एक दिन में कितनी पूरी खाएगा? पाँच खाएगा, ठीक है। और आपका सौरभ भी एक दिन में कितनी खाएगा? सौरभ एक दिन में बीस खाता है। तो दोनों मिलाकर एक दिन में कितनी पूरी खा लेंगे? पच्चीस पूरी खा लेंगे। वैभव एक दिन में पाँच खाएगा, सौरभ एक दिन में बीस खाएगा, दोनों एक दिन में कितनी खा लेंगे? पच्चीस पूरी खा लेंगे। दोनों का एक दिन का योग कितना हो जाएगा पूरी खाने का? पच्चीस हो जाएगा। और यहाँ पर योग आपको कितना दे रखा है? दो सौ पचास। तो इस योग से इस योग में डिवाइड कर देंगे, क्लियर है, बस निकल के आ जाएगा पच्चीस एकम पच्चीस और एक ही जीरो मतलब दस दिन। तो दो सौ पचास पूरियाँ कितने दिन में खा लेंगे? दस दिन में खा लेंगे। तो सी ऑप्शन आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। क्लियर दोस्तों, समझ में आ गई बात? उम्मीद करता हूँ इस क्वेश्चन में आपको कोई भी डाउट नहीं होगा। ठीक है, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्न श्रृंखला में गलत पद को पहचानिए। ठीक है, ये श्रृंखला दी गई है, इसमें हमें गलत पद को पहचानना है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर आप चेक कीजिए, तीन दस सत्ताईस, चार सोलह चौंसठ, पाँच पच्चीस और यहाँ पर क्या दे रखा है एक सौ पच्चीस। देखिए मैं आपको यहाँ पर बताऊँ, ये क्या है, पाँच की पावर एक है, ये क्या है पाँच की पावर दो है और ये क्या है पाँच की पावर तीन है। क्लियर है दोस्तों? ऐसे यहाँ पर चेक कीजिए, चार की पावर एक है, ये क्या है चार की पावर दो और ये क्या है चार की पावर तीन है। क्लियर है? ऐसे ही ये क्या है तीन की पावर एक है, जब ये तीन की पावर एक है तो यहाँ पर क्या आएगा तीन की पावर दो आएगा और यहाँ पर क्या आएगा तीन की पावर तीन आएगा। तो यहाँ पर तीन की पावर दो आता तो नौ आना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर क्या दे दिया गया है दस दे दिया गया है। तो आपको गलत पद पूछा गया था तो गलत पद क्या हो जाएगा दस हो जाएगा। समझ में आ गई दोस्तों बात? तीन की पावर एक, तीन की पावर दो, तीन की पावर तीन, चार की पावर एक, चार की पावर दो, चार की पावर तीन, पाँच की पावर एक, पाँच की पावर दो, पाँच की पावर तीन, इस तरह से सीरीज चल रही है। तो यहाँ पर दस दे दिया गया है नौ के स्थान पर, तो ये गलत पद हो जाएगा यहाँ पर दस। क्लियर है? तो बी ऑप्शन आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। क्लियर दोस्तों, समझ में आ गई बात? उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन में आपको कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। दोस्तों यदि क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना। ठीक है, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ये क्वेश्चन होमवर्क वाला क्वेश्चन है जो मैंने आपको घर से करने के लिए दिया था। ठीक है दोस्तों, और मैक्सिमम लोगों ने इसका आंसर 50 बताया है, तो देख लेते हैं क्या इसका आंसर 50 है या फिर कुछ और। ठीक है, देखिए 18 है, 24 है, 30 है, 17 है, 28 है, 31 है, 26 है, 48 है। क्वेश्चन मार्क की जगह पर क्या आएगा? देखिए क्वेश्चन में हो क्या रहा है, यहाँ पर क्या दिया गया तीस। यदि आप 30 और 18 का कर लें अंतर, ठीक है, अंतर का मतलब क्या होता है, ज़्यादा में से कम को घटाते हैं, तो 30 में से माइनस कर दें आप 18 को, कितना बचेगा दोस्तों 12। और ये बीच वाली संख्या आपको चाहिए 24, तो 24 कैसे मिलेगा 12 से, यदि आप 2 का मल्टीप्लाई कर दें 12 का तो आपको 24 मिल जाएगा। समझ में आई दोस्तों क्या ट्रिक था? ऐसे ही इन दोनों का कर दें अंतर, तो 31 में से 17 को माइनस कर दीजिए, 31 माइनस सत्रह, जब आप 31 में से 17 माइनस करेंगे तो कितना बचेगा दोस्तों आपके पास 14 बचेगा। क्लियर है? 14 बचा, आपको कितना चाहिए 28, यहाँ 2 से मल्टीप्लाई किया था, यहाँ भी 2 से कर दो तो 14 दूनी कितना हो जाएगा 28 हो जाएगा।
क्लियर है? ऐसे ही क्या करेंगे, यहाँ पर इन दोनों का अंतर करेंगे। क्लियर दोस्तों, समझ में आ रही बात? तो इसमें से इसको घटा देंगे। क्लियर है? तो घटा देंगे, इसमें से जब हम इसको घटाएंगे तो हमारे पास इसकी आधी वाली संख्या आएगी, इसकी आधी संख्या आएगी, ठीक है। उसका मल्टीप्लाई हम दो से करेंगे तभी तो हमारे पास अड़तालीस आएगा, ये बीच वाली संख्या। क्लियर दोस्तों, समझ में आ रही है बात? देखिए हमारे पास यहाँ अट्ठाईस फाइंड किया है हमने, अट्ठाईस हमें कब मिला? जब हमें इसका आधा मिला था चौदह। ये चौबीस हमें कब मिला? जब हमें इसका आधा मिला था बारह। ऐसे यहाँ पर अड़तालीस का आधा हमें कितना मिल जाएगा? चौबीस मिल जाएगा। मैं यहाँ पर कर देता हूँ चौबीस मिल जाएगा हमें इसका आधा। क्लियर है? और जब हम इसमें से इसको घटाएंगे तो चौबीस मिलेगा, तो कितने में से हमें ये घटाना पड़ेगा? छब्बीस। पचास में से छब्बीस घटाएंगे तभी तो चौबीस मिलेगा, और चौबीस का मल्टीप्लाई दो से करेंगे तभी तो अड़तालीस मिलेगा। समझ में आ रही दोस्तों बात? तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? पचास आ जाएगा, क्योंकि पचास में से हमने घटाया छब्बीस, हमको मिल गया चौबीस, चौबीस का मल्टीप्लाई करेंगे दो से तो आपको मिल जाएगा ये अड़तालीस। क्लियर है? तो मैक्सिमम लोगों ने इसका आंसर पचास बताया था और उन सभी का आंसर एकदम राइट हो जाएगा। क्लियर है? सभी का आंसर सही है पचास। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। आज के वीडियो में जितने भी क्वेश्चन कराए हैं सभी दो हज़ार अठारह के पूछे हुए क्वेश्चन हैं, इसलिए वीडियो को आप अंत तक जरूर देखा करो ताकि अच्छे अच्छे लॉजिक सीख सको, और वीडियो पसंद आए तो लाइक करिया करो और दोस्तों में भी शेयर कर दिया करो। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो में कोई भी डाउट नहीं होगा। धन्यवाद।